Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Daybook में रहते हुए Transactions से संबंधिक क्या काम किये जा सकते हैं इसके पहले वाली दो वीडियोस में आपने जाना कि Daybook क्या है, इसे कैसे देखते हैं साथ ये Daybook में Configuration के साथ अन्य Options का उपयोग कैसे करते हैं आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि Daybook में रहते हुए Transactions से संबंधित कौन-कौन से काम किये जा सकते हैं ध्यान रखें, Daybook की इसके पहले वाली दो वीडियोस और ये वीडियो बहुत ही मातपून है क्योंकि इन तीनों में बताएंगे options आपको कई जगह पर बहुत काम आएंगे अभी हम Gateway of Delhi पर हैं, Daybook के लिए K प्रेस करें अब वित्तिय वर्ष यानि financial year की शिरुवात से लेकर जहां तक हमने transactions किये हैं वहां तक की report देखने के लिए alter और F2 की प्रेस करेंगे अब यहां पर from में space bar प्रेस करके एंटर प्रेस करें और इसी तरह 2 में भी space bar प्रेस करके एंटर प्रेस करें देखिए यहां सभी vouchers दिखाई पड़ रहे हैं यहां F4 की सहायता से sales voucher सेलेक कर लें अब F12 से कुछ configuration कर लेते हैं चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आपने जो vouchers बनाए हैं यदि आप उन में से किसी voucher को देखना चाहते हैं या किसी voucher में कुछ बदलाव यानि alteration करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए voucher पर जाकर एंटर प्रेस करें देखिए हम जिस voucher पर गए थे वो उपन हो गया है यहां से आप जो भी alteration करना चाहें जैसे पार्टी का नाम, stock item, quantity या rate इत्यादी में जो भी परिवर्तन करना चाहें कर सकते हैं साथ ही यदि आप कोई नया item जोड़ना चाहते हैं या कोई item delete करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं जैसे हम इसमें पहला item delete करना चाहते हैं तो उस पर जाकर delete बटन प्रेस करके item का नाम delete कर देंगे फिर enter प्रेस करेंगे देखें पहला item चला गया और उसकी जगह पर दूसरा item जो की नीचे था वो आ गया है अब यदि आप इसे भी बदलना चाहते हैं तो space bar प्रेस करें और दूसरा item सेलेक कर ले यदि आपको इसमें कुछ stock items और लेना हो तो वो भी आप ले सकते हैं अब हम इस voucher को control और A keys प्रेस करके accept कर लेते हैं चले अब देखते हैं कि यदि आप किसी voucher को delete करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं किसी voucher को delete करने के पहले हम आखिरी voucher का number देख लेते हैं जो की 6 है अब जिस voucher को आप delete करना चाहते हैं उस पर जाकर alter और D keys प्रेस करें जैसे यहां हम दो नंबर के voucher पर जाकर alter और D keys को प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही एक confirmation window आएगी यदि आप वाकही में delete करना चाहते हैं तो yes के लिए why या enter प्रेस करें और यदि delete नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए end प्रेस करें हम इसे delete करना चाहते हैं इसलिए why प्रेस कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही वह voucher delete हो गया और उसके बाद की सभी vouchers के numbers भी change हो गए हैं जो कि हम आखरी voucher का number देख कर समझ सकते हैं पहले आखरी voucher का number 6 था जो कि अब बदल कर 5 हो गया है यहां पर एक महतुपुन बात समझ लें कि sales voucher के इस्थान पर यदि कोई और voucher होता तो voucher number बदल जाना बड़ी समस्या नहीं होती पर sales voucher के number बदल जाना बड़ी समस्या हो सकती है क्योंकि हम इन sales bill के print अपने customers को दे चुके हैं और उनके record में हमारे जो bill number है और हमारे रिकॉर्ड में जो voucher यानि bill number है वाउचर डिलीट करने से अब वे अलग-अलग हो गए हैं जो कि गलत है उदारन के लिए हमने customer को जो bill number 6 का print दिया था उसका number अब हमारे यहां 5 हो गया है यानि एक ये bill के दोनों के records में अलग-अलग number हो गए हैं जो कि गलत है यहां हमारे कहने का मतलब यह है कि डिलीट का उपयोग जब भी करें सोच समझ कर करें खासतोर पर sales vouchers के case में टैली ने किसी sales bill को डिलीट करने से होने वाली समस्या का एक सरल समाधान cancel भी दिया है इसका फाइदा यह है कि इसका उपयोग करने से bill numbers पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता आये इसका उपयोग आपको करके बता देते हैं उपयोग करने से पहले आखरी voucher नमबर देख लेते हैं जो कि 5 है अब voucher को cancel करने के लिए voucher पर जाकर alter और x प्रेस करें confirmation window आ रही है यहाँ yes के लिए y प्रेस करें देखें यहाँ voucher की details चली गई है और सिर्फ cancel लिखा आ रहा है साथ ही देखें आखरी बिल नमबर पाँच पहले की ही तरह अपनी जगह पर है उसमें कोई change नहीं हुआ है यानि delete के इस्थान पर cancel करने से बिल नमबर में कोई भी changes नहीं होते हैं बविशी में यदि आप चाहें तो cancel voucher को select करके open करें और उसकी जगह दूसरा transaction record कर सकते हैं आगे समझने के लिए हम F4 प्रेस करके all items select कर रहे हैं आईए अब समझते हैं add voucher की प्रक्रिया को माल लेजिए कि हमें एक मई को कोई payment प्राप्थ हुआ था जिसके entry करना हम भूल गए थी तो अब हम जिस voucher के बाद उसी type का एक voucher और बनाना चाहते हैं जैसे कि हम इस receipt voucher जिसका number 2 और तारीख 1 मई है इसके बाद इसी तारीख में एक और receipt voucher जिसका number 3 हो बनाना चाहते हैं तो हम इस voucher पर जाकर alter और एक इस को प्रेस करेंगे आप उस voucher पर जाकर alter और एक प्रेस करें जिसके बाद आप नया voucher बनाना चाहते हैं देखिए हमने receipt voucher select किया था तो यहां receipt voucher creation screen आ रही है साथ ही उसका अगला number 3 और तारीख 1 मई ही आ रही है अब यहां से हम voucher बना सकते हैं हम escape की से वापस चलते हैं add voucher का एक और मुख्यू प्योग है जब आप day book पर होते हैं और उस समय यदि आप किसी भी तारीख में किसी भी type का कोई voucher बनाना चाहते हैं तो alter के साथ एक इक को प्रेस करें ध्यान रखें इसके लिए आपको किसी भी voucher पर जाने की जरूरत नहीं है अब alter और A की प्रेस करेंगे देखिए accounting voucher creation screen आ गई है यहां पहले आप जिस तरह का voucher बनाना चाहते हैं उसे right button bar या shortcut की साहता से select करें तारीख पदलें और फिर अपना voucher बना लें माली जे हमने 1 September 2020 को रमी शर्मा को सितंबर माँ 2020 का ओफिस का किराया 10,000 रुपए नगत दिया आए इस transaction को record कर लेते हैं देखिए accounting voucher creation screen आ रही है हम FI प्रेस करके payment voucher ले आते हैं अब F2 की सहायता से तारीख बदल लेते हैं अब voucher बना लेते हैं अब इसे accept कर लेते हैं आईए अगला shortcut समझ लेते हैं अभी हमने जो office किराय पर लिया है उसका किराया प्रतिमा देना होगा और हम चाहते हैं कि इसके लिए हमें voucher बनाने की पूरी प्रक्रिया दोहरानी ना पड़ी तो उसके लिए हम voucher का duplicate बना सकते हैं duplicate voucher बनाने के लिए पहले आप जिस voucher का duplicate बनाना चाहते हैं उस पर जाएं और alter or two keys को प्रेस करें देखिया हमने जिस voucher पर जाकर alter or two keys को प्रेस किया था यहां उसका duplicate आ गया है अब इसमें जो भी changes करना हो वो हम कर सकते हैं हम f2 key प्रेस करके तारिक बदल रहे हैं और enter प्रेस करते हुए narration पर आ गय है narration के आखिर में यदि कुछ type करना चाहते हो तो end key प्रेस करें और यदि प्रारंभ में कुछ type करना चाहते हो तो home key प्रेस करें और beach के लिए left arrow या right arrow key का उप्योग करें यहां हम October महा का किराया दे रहे हैं तो September 2020 को बदल कर October 2020 कर रहे हैं ध्यान रखें किसी शब्द को हटाने के लिए delete या backspace key का उप्योग करें अब इस voucher को accept कर लेते हैं तो इस तरह आप duplicate voucher बना कर अपना समय बचा सकते हैं चलिए अब समझ लेते हैं insert voucher की प्रक्रिया को कई पर ऐसा होता है कि हम कई सारी transactions record करते हैं तो बीच में कोई transaction record करना भूल भी जाते हैं जैसे माल लीजिए हम एक October के payment voucher जिसका number 6 है कि पहले एक transaction record करना भूल गए थे जो की इस प्रकार है एक October 2020 को हमने रमेश से एक table 1000 रुपे नगत दे कर खरी दी तो आईए देखते हैं बीच में voucher कैसे insert करते हैं इसके लिए जिस voucher के पहले आप ये voucher बनाना चाहते हैं जैसे कि हम एक October को payment voucher number 6 की जगह पर ये voucher बनाना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और i key प्रेस करें ये देखे payment voucher creation window आ रही है यहाँ voucher का वही नंबर आ रहा है जो voucher हमने select किया था अब हम transaction record कर लेते हैं अब इसे accept कर लेते हैं देखे हमने जिस voucher पर जाकर alter और i key को प्रेस किया था वो नीचे आ गया है और उसकी जगह पर नया voucher आ गया है अब यहाँ आपको एक confusion हो रहा होगा कि insert voucher और add voucher का उपयोग तो एक ही है फिर ये अलग-अलग कैसे हुए देखे एड वाउचर का उपयोग हमने किसी voucher के बाद वाले नंबर पर voucher बनाने के लिए किया था जबकि insert voucher का उपयोग हमने किसी निश्यत voucher नंबर पर कोई नया voucher बनाने के लिए किया है चले आगे पढ़ते हैं और अगला option देख लेते हैं माली जे यहां दिखाई पढ़ रहे vouchers में से कुछ vouchers हम डिलीट करना चाहते हैं तो इन्हें एक एक करके डिलीट करने की बजाए एक साथ भी डिलीट कर सकते हैं इसके लिए पहले जिन वाउचर को डिलीट करना चाहते हो उन पर अप या डाउन एरो की से जाए और इस पेस बार प्रेस करके उन्हें सेलेक कर ले यह देखिया हमने चाहर वाउचर सेलेक कर लिए हैं अब और डि प्रेस करेंगे ऐसा करते ही पुछा जाएगा कि क्या आप सेलेक किये गए वाउचर को डिलीट करना चाहते हैं यदि हाँ तो वाउचर करें वाउचर करते ही सेलेक किये गए सभी वाउचर डिलीट हो जाएंगे हमें ये vouchers delete नहीं करना है इसलिए हम end प्रेस कर रहे हैं कई बार ऐसा भी होता है कि आप गलती से कोई voucher select कर लेते हैं जैसे कि अभी हमने इन चार vouchers में से इस voucher को गलती से select कर लिया था और अब हम इसे deselect करना चाहते हैं तो इस voucher पर जाकर space bar प्रेस करें ये देखिए selection हट गया है और यदि आप select किये गए सभी vouchers को एक साथ deselect करना चाहते हैं तो इस cap की प्रेस करें ऐसा करते ही selection हट जाएगा यदि किसी कारण से आप सभी vouchers को एक साथ से लेक करना चाहते हैं तो control और space bar प्रेस करें ये देखिए सभी vouchers select हो गये हैं और यदि आप इन्हें deselect करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर से control और space bar प्रेस करें तो दूस्तों इस वीडियो में हमने आपको कुछ shortcuts बताएं हैं उनको एक बात फिर से short में बता देते हैं किसी voucher को alter करने के लिए उस पर जाकर enter press करें वो voucher open हो जाएगा आप अपनी सरुरत की अनुसार उसमें changes करके उसे accept कर लें किसी voucher को delete करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और depress करें और फिर enter press करें किसी voucher को cancel करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और express करें और फिर enter press करें किसी भी वाउचर के बाद उसी प्रकार का अगली नंबर का वाउचर बनाने के लिए उस पर जाकर आल्टर और A कीज प्रेस करें या फिर किसी भी प्रकार का नया वाउचर लाने के लिए यानि एड वाउचर के लिए आल्टर और A प्रेस करें किसी वाउचर का डुप्लिकेट बनाने के लिए उस वाउचर पर जाकर आल्टर और टू प्रेस करें किसी इनिश्यट वाउचर नंबर के स्थान पर उसी नंबर का उसी टाइप का नया वाउचर बनाने के लिए यानि insert voucher के लिए उस voucher पर जाकर alter or eye प्रेस करें किसे voucher को select करने के लिए उस पर जाकर space bar प्रेस करें selected vouchers को deselect करने के लिए पुना उस पर जाकर space bar प्रेस करें और यदि आपने बहुत से voucher select किये हुए हैं तो उन्हें एक साथ deselect करने के लिए skip की प्रेस करें दिखाई पढ़ रहे सभी vouchers को एक साथ सिलेक करने के लिए Ctrl और Space Ball प्रेस करें Selected vouchers को एक साथ D सिलेक करने के लिए फिर से Ctrl और Space Ball प्रेस करें या Skip की प्रेस करें इसी तरह के कुछ शॉटकट्स और भी हैं जो हम आपको अगली वीडियो लेजर्स को कैसे देखें में बताएंगे इस वीडियो में और इसके पहले वाली दो वीडियो में आपने डे बुक के बारे में जाना इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको रिपोट्स हैटिंग के अंतर गताने वाली accounts books में ledger के बारे में बताएंगे